नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका सुपागत है भारत और चीन के बीच L.A.C. पर तनाव जारी है युद्ध जैसे हालाद बने हुए हैं, दोनों देशों की सेनाय आमने सामने हैं भारत के रक्षा मंतरी राजना सिंग ने चीन सीमा विवात पर मंगलवार को लोग सभा में बयान दिया रक्षा मंतरी ने चीन को चेतावनी देते हुए साफ कर दिया है कि भारतिय सेना हर मुश्किल घड़ी में तयार है राजना सिंके इस बयान से चीन बौखला गया है चीन के सरकारी अकबार Global Times का कहना है कि भारत के रक्षमंत्री का बयान उकसाने वाला है और इससे सीमा पर सर्वियों में तनाव बहुत बढ़ सकता है चीनी अकबार ने एक बार फिर से एलिसी पर तनाव के लिए भारत पर ही दोश मड़ा है Global Times में Experts के हवाले से कहा गया है कि लदाक सीमा पर मसला जल्द सुलजाना मुश्किल है कहा गया ही कि इस तरह का बयान देकर भारत के रक्षा मंतरी अपने लोगों को ये भरूसा दिलाना चाहते हैं कि उनकी सेना और सरकार तयार है लेकिन सच यह है कि भारत के कारण ही ऐसी परिस्थती बनी है अकबार ने लिखा कि भारतिय सेना सर्दियों के बढ़ने के साथ ही अधिक दबाव महसूस कर रही है क्योंकि उनका रक्षा खर्च अधिक है और भयावै आर्थिक मंदी के वज़े से वो युद्ध की स्थती में नहीं है भारतिय नेताओं को पता है कि वो गिरती जीडिपी और बढ़ती बेरोज़कारी के वज़े से चीन के साथ युद्ध नहीं कर सकते ग्लोबल टाइम्स का कहना है कि जिस तरह भारत की सेना पाकिस्तान सीमा पर छोटी छोटी जड़पों में जुटी रहती है वैसे ही हालाद चीन सीमा पर भी बन सकता है ऐसे में चीन सेना को तयार रहना चाहिए अकबार में कहा गया है कि भारत के रक्षा मंतरी राजनाज सिंग ने सीमा पर तनाव की जिम्मेदारी चीन के सिर मड़ती है Global Times ने लिखा है कि भारत को लगता है कि अगर उसके सैनिक लंबे वक्त तक चीनी सीमा पर तिके रहेंगे तो ये युद्ध शांती की ओर बढ़ सकता है यही कारण है कि भारत इस तरह की बाते कर रहा है बता दे कि Global Times की ओर से बार-बार उकसाने की कोशिश की जा रही है और वो माहौल को बदलने में लगा है गौरत लबे की पिछले 6 महीने से L.A.C. पर तनाव बना हुआ है दौनों देशों के बीच कई इस तरकी बातचीत हो चुकी है लेकिन फिलहाल इस मसले का कोई हल निकलता दिखाई नहीं दे रहा इसी को देखते हुए भारत ने सीमा पर सर्दियों के लिए तैयारी करना भी शुरू कर दिया है सिना क्योड से लगतार सामान इघटा किया जा रहा है साथ ही जवानों के लिए सर्दि के कपड़े टैंट की विवस्था की जा रही है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है साथ ही वीडियो को लाइक करें शेयर करें और One India Hindi को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले नमस्कार